अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मेरे channel Kiranpiya food and blog को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर। तो यहाँ पर जनाब बन रहा है सुबह का नाश्ता, तो बना रही हूँ मैं सब्जियों वाले पराठे, क्योंकि मैंने कल बनाई थी मिक्स सब्जियाँ, तो फिर मैं यहाँ पर बना रही हूँ सब्जियों वाले पराठे। तो बच्चों ने कहा कि हमें सब्ज़ी वाले पराठा बना दें, तो यहाँ पर बन रहे हैं गर्मा गर्म टेस्टी टेस्टी ठंडी ठंडे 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 मौसम में गरम गरम पराठे और साथ बन रही है यहाँ पर हमारी गरम गरम चाय। तो बच्चे जो है ना आजकल ना घर में है, तो आपको पता है नाश्ता तो सुबह सुबह लाज़मी बनता है। उसके बाद मैंने दोपहर में लंच बनाया, तो क्योंकि आज मुझे जाना था बाज़ार भी, अरीज साहबा ने अपना वलीमे के ड्रेस को डिसाइड करना था, फ़ाइनल करना था कि क्या लेना है क्या नहीं लेना। तो मैंने कहा चले जल्दी से चावल बनाकर चली जाती हूँ, पिया घर में नहीं थे तो बच्चे ही थे, तो मैंने कहा मिक्स सब्ज़ी वाले चावल बना देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बनाया जनाब वेजिटेबल राइस। तो पहले मैंने प्याज को फ्राई किया, उसके अलावा मैंने सब्जियाँ ली। सब्जियों में जनाब मैंने लिया आलू मटर गाजर, और ना सर्दियों का यही मज़ा होता है कि इसमें सब्ज़ी वाले चावल, मिक्स सब्जियाँ, सब्ज़ी वाले पराठे और इस तरह ना ठंडे ठंडे मौसम में इस तरह की चीज़ें बहुत मज़ेदार लगती हैं। बहुत ठंडी बहुत ठंडे मौसम में जब गरम गरम हम ये चावल पुलाव और क्या कहते हैं पराठे वगैरह खाते हैं ना, तो बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पर जनाब मेरे चावलों को दम आ गया, देखिए कितना मज़ेदार मेरा वेज बिरयानी वेज पुलाव बन गया है, बनकर रेडी हो गया है। थोड़ा सा हमने खा लिया था क्योंकि हमें इसके बाद बाज़ार जाना था। तो खाना खाने के बाद मैं और अरीज निकल पड़े बाज़ार की तरफ। तो बाज़ार निकलते ही जनाब मेरे साथ एक हो गया नागहानी चीज़ होगी ना मेरे साथ, एक हाँ पॉकेट हो गया मेरा, यानी कि मैं ना अभी पिया मुझे उतार के ही गए थे, तो वो यहाँ साथ ही ना मेरी जूती टूट गई और जूती टूट कर मेरे हाथ में आ गई। मैंने कहा क्या ये क्या हो गया, हालांकि मैंने ये ना जूता अभी नया ही लिया था, समझ ही नहीं आया। मैंने ना इस दो तीन दफ़ा पानी में धोया, शायद इसकी वजह से ना इसका आगे का स्टेप बाहर आ गया। तो मोची मिल नहीं रहा था, ढूंढते ढूंढते आखिरकार मोची साहब मिले, एक दूर दरख्त के नीचे बैठे हुए थे। तो वहाँ पर मुझे ये मोची साहब मिले, तो उन्होंने फिर मैंने उनसे कहा कि भैया मेरी जूती जोड़ दें क्योंकि मेरा जो जूता है ना वो टूट गया है, तो मुझे जूता जुड़वा जोड़ दें क्योंकि हमें जाना है बाज़ार। तो यहाँ पर ना मैंने अपने जूते की करवाई सिलाई। खैर मोची अच्छे थे, उन्होंने पैसे तो बहुत कम लिए। उसके बाद जनाब हम आ गए इचरा बाज़ार। तो जनाब एंटर हो गए हैं मैं और अरीज इचरा बाज़ार में, और ये है जनाब इचरा बाज़ार की शो स्टार्टिंग। यहाँ पर मैं देखा रही थी अरीज को और देख रही थी। तो ये जो आजकल बीट्स वाले वो दोबारा से इन हो गए हैं, पर्ल जो है दोबारा से इन हो गया है, शफून में, नेट में, ऑर्गेन्जा में बहुत ही ज़्यादा ना पर्ल की वैरायटी आई हुई थी। तो हम चलते जा रहे थे क्योंकि हमें थोड़ी सी रेडीमेड वैरायटी देखनी थी। मैं अरीज को कही थी पहले रेडीमेड देख लो, अगर कुछ पसंद आ जाता है तो रेडीमेड देख लो, अगर नहीं पसंद आएगा तो उसके बाद फिर हम ना अनसिले में जाओ, तुम कहोगी वो तुम्हें ले दिलवा दूंगी। तो बस हम चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, क्योंकि ना इचरे में एंटर होने के बाद जो बच्चा मार्केट है ना, यानी कि जो बानो बाज़ार है एक तरह से इसको कह दें, वो बहुत दूर है। आखिरकार हम यहाँ पहुँच गए और यहाँ पर अरीज देखिए आपको डिटेलिंग बता रही है।
ये पर्पल कलर का ड्रेस है, इसका फ्रॉक है, हाँ ऊपर गाउन सा बना हुआ है, इस टाइप का मैं चाह रही थी, लेकिन नीचे शर्ट हो।
पता नहीं तुम क्या चाह रही थी, किस तरह का चाह रही थी, कुछ समझ नहीं आ रही थी तुम्हारी मुझे। तो रेडीमेड में ना कलर जो है वो डार्क डार्क थे तो रीच को चूँकि लेना है वलीमे का ड्रेस तो वो कही थी, मम्मा, मैंने इतने डार्क कलर नहीं लेने, मुझे कुछ हटके लेना है, कुछ डिफरेंट लेना है, ऐसा कलर लेना है जो कि ना बाज़ार में तो रेडीमेड में तो बिल्कुल भी नहीं मिल रहा था। मैं इसको दिखा रही थी, ये ले लो, ये देख लो, ये देख लो। पर मैडम कह रही थी, इसके नीचे गरारा है, इसके ऊपर काम ज़्यादा है, इसका दुपट्टा ऐसा है, इसको ये है, इसको वो है तो पता नहीं इसको क्या चाहिए था। तो खैर इसने तो कुछ पसंद नहीं किया, लेकिन इसको ना ये ऑरेंज वाला ड्रेस और एक इसके साथ वाला ये वाला सी ग्रीन वाला ड्रेस अच्छा लगा था, लेकिन कहती इसके नीचे ये शरारा नहीं मुझे चाहिए, मुझे ना ट्राउज़र चाहिए क्योंकि मैंने मेहंदी पे भी फ़्रॉक पहननी है, बारात पे भी मैंने लहंगा पहनना है तो मैंने वलीमे कुछ मेरा ट्राउज़र या शलवार के साथ कुछ पहनना है तो फिर ना बस यहाँ पर तो ना इचरे में सारी बन, इस बाज़ार में ना इस मार्केट में सारी ही मैक्सियाँ ही मैक्सियाँ थीं और फ़्रॉक ही फ़्रॉक थे तो ये आप देख लीजिए कितने प्यारे प्यारे, मुझे तो बहुत सारे इनमें अच्छे भी लगे थे, पर रीज मैडम को नहीं चाहिए थे, फ़्रॉक नहीं चाहिए था उसको, गरारा शरारा तो ये वैसे इसको देखने में अच्छे लग रही थी, कही थी मम्मा ये भी अच्छा लग रहा है, ये भी अच्छा लग रहा है, लेकिन जब मैं इसको कह रही थी कि ले लो कुछ फ़ाइनल कर लो तो तब कहती नहीं ये नहीं ये नहीं, ये वाली फ़्रॉक तो मुझे भी बहुत ही अच्छी लगी थी और मुझे प्यारी भी लगी थी, पर इस मैडम ने कहा कि नहीं नहीं मुझे डिफरेंट कलर लेना है, मुझे कुछ हटके कलर लेना है। तो खैर इसने आखिरकार डिसाइड कर ही लिया और हल्का इसको एक कलर सिले स्टिच में तो नहीं, अनस्टिच में इसको मिला, तो वो अभी मैं आपको नहीं दिखाऊंगी, शादी के बाद ज़रा दिखाऊंगी, अभी कपड़े स्टिच होने गए हुए हैं। इसके बाद जो मैं चली गई थी टेलर के पास भी, उसको मैंने दे दिया था स्टिच होने के लिए, तो स्टिच होकर कपड़े आएंगे तो शादी में जाने से पहले आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर जनाब ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि बच्चों की हाई नेक वगैरह भी बहुत ज़्यादा मिल रही थी, सौ सौ रुपये में ये थी और इतनी अच्छी थी, हर कलर में थी और स्ट्रेच में भी थी। तो मैं यहाँ पे ना आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितनी अच्छी स्ट्रेच में है। जस्ट सौ रुपये की वो एक हाई नेक दे रहा था, लेकिन मेरा तो इतना कोई छोटा बच्चा है भी नहीं कि मैं उसके लिए ले आती, थोड़ी बड़ी होती, मूसा के साइज़ की होती तो शायद मैं एक आधी ले भी लेती। और ऊपर से ना सबसे बेस्ट बात इनकी ये थी कि ये गोल गले वाली थी। पहले मेरा दिल किया एक दो ले लूँ, फिर मैंने कहा कहाँ लेकर किसको दूँगी, किसके लिए दूँगी, क्योंकि अब तो फरवा कराची में, इस्लामाबाद में इसको भेजने में टाइम लग जाएगा, तो फिर मैंने नहीं ली। उसके बाद जनाब मुझे एक दो मर्दाना सूट भी लेने थे, तो यहाँ पर मैं मर्दाना कपड़े देख रही हूँ। तो इस तरह ना बाहर स्टॉल भी लगे हुए हैं मर्दाना सूटों के, थोड़े से मुनासिब मिल जाते हैं, लेकिन इनके साथ ही इनके अंदर दुकानें भी, अगर बाहर से आपको कलर वगैरह पसंद नहीं आता या कपड़ा पसंद नहीं आता तो आप अंदर जाके भी ले सकते हैं। तो इसके बाद तो मुझे कुछ पसंद नहीं आया, तो इधर मैं अब दूसरी शॉप पर आ गई हूँ। तो यहाँ से मुझे एक सूट पसंद आ गया था, तो यहाँ से मैंने जनाब मर्दाना जो सूट मुझे चाहिए थे वो मैंने बाई किए और अच्छे मिल गए थे। मैंने क्योंकि हमारी शादी जो है वो फरवरी में है, तो मैंने खुले मौसम के हिसाब से ही लिया, क्योंकि आगे साथ ही फिर ईद आ जानी थी, तो फिर मैंने ज़्यादा गर्म कपड़ा नहीं लिया, मैंने मुनासिब यानी कि ना अच्छी वाली वॉशिंग वेयर के सूट ले लिए। तो वो भी जनाब चले गए हैं टेलर के बाद स्टिच होने के लिए। तो ये कलर हमने एक लिया था और एक हमने पता नहीं दूसरा कलर लिया था। तो बस सूट लेने के बाद आगे की तरफ हम अब चल पड़े हैं क्योंकि ना अरीज को लग रही थी भूख और मैं इसको कही थी कि ज्वेलरी भी साथ ही देख लो। तो कहती नहीं मम्मा पहले स्टिच होके सूट आएगा तो उसके बाद फिर ना मैं उसके साथ ज्वेलरी और जूता लूँगी। तो फिर ना हम आए यहाँ पर अलमशहूर इशरे के भटूरे खाने पाकिस्तानी चौक के। तो यहाँ पर अब हम माँ बेटी बैठ कर भटूरे खा रही हैं। बस आज का व्लॉग इतना ही। wedding shopping अभी तक चल रही है क्योंकि वेडिंग अभी हमारी दूर है। तो अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।
मैंने।